नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के नए इस वीडियो में। जैसा कि आप जानते हैं, विगत कुछ दिनों से हमारी चर्चा चंद्र कुंडली के प्रत्येक भाव में हर एक ग्रह के प्रभाव को लेकर हो रही है। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे चंद्र कुंडली के प्रत्येक भाव में राहु का फल, यानी राहु ग्रह क्या फल देता है। सबसे पहले तो हम राहु के बारे में कुछ सामान्य चीज़ें जान लें। राहु किन किन चीज़ों के कारक हैं? राहु असंतोष के कारक हैं। आप देखेंगे जन्म कुंडली में राहु अगर अच्छी स्थिति में ना हो तो व्यक्ति असंतोषी होता है, उसे किसी भी चीज़ से संतोष नहीं होता, उससे हमेशा और ज़्यादा की चाह होती है। राहु भय का कारक है, राहु जुनून के कारक हैं, भ्रम के कारक हैं, चालाकी के कारक हैं। ये सारे गुण आपको उन व्यक्तियों के अंदर दिखाई दे जाएंगे जिनकी जन्म kundli me rahu प्रभावी हैं। तो चलिए देरी न करते हुए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे लग्न में राहु की। अगर लग्न में चंद्र कुंडली में लग्न में राहु विराजमान हो तो ऐसा व्यक्ति कैसा होता है या राहु क्या प्रभाव देते हैं। लग्न में जिनके भी राहु होते हैं ऐसे व्यक्ति धनी होते हैं। ऐसा कहा गया कि व्यक्ति धनी होता है, व्यक्ति साहसी होता है, यानी व्यक्ति के अंदर प्रचुर मात्रा में साहस होता है, व्यक्ति बलवान होता है, शारीरिक रूप से ऐसे व्यक्ति जो हैं वो बलवान होते हैं। ऐसे व्यक्ति दयालु भी होते हैं। हालांकि ऐसे व्यक्तियों को अल्प संतति वाला कहा गया, यानी ऐसे व्यक्तियों की संतान जो होती हैं वो कम होती हैं। ऐसे व्यक्ति को कहा गया कि ऐसा व्यक्ति क्रूर स्वभाव का हो गया, ऐसा व्यक्ति रहस्यमयी स्वभाव का हो जाएगा, ऐसे व्यक्ति को समझना मुश्किल हो जाएगा जिनके लग्न में ही राहु हो। ऐसे व्यक्ति के सिर या मुख पर चिन्ह होता है। ज़्यादातर देखा गया है जन्म कुंडली में भी अगर राहु लग्न में हो तो ऐसे व्यक्ति के चेहरे में आपको चोट के निशान दिखाई देंगे, यानी राहु अपनी दशा महादशा जब भी आती है तो ऐसे लोगों के आप देखेंगे चेहरे में कोई ना कोई चोट के निशान होते हैं। इसके अलावा कहा गया कि ऐसा व्यक्ति निम्न से उच्च श्रेणी तक उन्नति करने वाला होगा, यानी व्यक्ति नीचे से मतलब निम्न श्रेणी से लेकर धीरे धीरे मेहनत करके ऊपर तक पहुंचता है। ऐसे व्यक्ति को अल्पभाषी कहा गया। राहु अगर जन्म कुंडली के लग्न में हो और शुभ प्रभावों में हो तो व्यक्ति कम बोलने वाला होता है। वहीं राहु अगर लग्न में हो और अशुभ प्रभावों में हो, यानी इनके ऊपर अशुभ ग्रहों का प्रभाव हो, तो ऐसा व्यक्ति बकवादी हो जाता है, यानी फिजूल की बातें करने वाला हो जाता है। ऐसे व्यक्ति को स्वार्थी भी कहा गया। लग्न का राहु व्यक्ति को स्वार्थी बनाता है। यकीन करिए, मैंने बहुत से ऐसी जन्म कुंडली देखी हैं जिनका जन्म कुंडली में लग्न में राहु है और उसकी स्थिति के अनुसार निर्भर करता है, परंतु ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए सोचने से पहले खुद के लिए सोचता है, यानी ऐसा व्यक्ति आप कह सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति स्वार्थी होगा, वो दूसरों का भला करने के पहले खुद का भला जरूर सोचेगा।
चलिए अब बात कर लेते हैं जन्म कुंडली के दूसरे भाव में, यानी द्वितीय भाव, जिसे वाणी का भाव भी कहा जाता है। चंद्र कुंडली के दूसरे भाव में अगर राहु हो तो ऐसे व्यक्ति को कुविचारी कहा गया। ज़्यादातर देखा गया है कि अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव में राहु शुभ प्रभावों में हो तो व्यक्ति की वाक्य शैली बहुत अच्छी होती है। ऐसे व्यक्ति की जन्म कुंडली में बुध जो हैं वो बहुत अच्छी अवस्था में न भी हों तो भी दूसरे भाव का राहु व्यक्ति को बहुत अच्छी स्पीच देने की शक्ति देता है। ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा बातों में बहुत अच्छा तर्क करता है और अपनी बातों को बड़ा संजो कर सामने वाले के सामने रखता है। ऐसे व्यक्ति की बातें जब आप सुनेंगे तो ऐसे व्यक्ति की बातें बड़ी आकर्षित करने वाली होती हैं, यानी जब वो किसी विषय में बात करना शुरू करेगा तो आप उसकी पूरी बात को सुनेंगे। यहाँ पर राहु अगर अशुभ प्रभाव में हो तो व्यक्ति की जो वाणी है वो खराब हो जाती है, गंदी हो जाती है। ऐसे व्यक्ति जो गाली गलौज करते हैं आप उनको देखिएगा, राहु का संबंध द्वितीय भाव से बन रहा होगा या द्वितीय भाव बुरी तरह पीड़ित होगा राहु के साथ। इसके अलावा कहा गया कि ऐसा व्यक्ति निर्धन होता है, यानी क्योंकि ये धन भाव भी है, राहु यहाँ पर अगर हैं तो ऐसे व्यक्ति को निर्धन कहा गया। ऐसे व्यक्ति को हकलाकर बोलने वाला कहा गया, यानी ऐसे व्यक्ति को बोलने में समस्या होती है। अब याद रखिएगा ये सब प्रभाव तब बताए गए हैं जब राहु पीड़ित अवस्था में हो। अगर राहु यहाँ पर शुभ स्थिति में हो तो इनमें बदलाव हो जाएगा। राहु के ऊपर गुरु की दृष्टि हो तो ये अचानक से धन लाभ कराने वाला हो जाएगा। इसके अलावा कहा गया कि व्यक्ति जिनके द्वितीय भाव में राहु होता है दो अर्थ वाली भाषा बोलता है, यानी ऐसे व्यक्ति जो बातें करता है उसके दो अर्थ होते हैं। अब इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति होगा जो एक व्यक्ति के सामने उसकी जैसी भाषा बोलेगा, दूसरे व्यक्ति के सामने उसके जैसी भाषा बोलेगा। द्वितीय भाव का राहु ऐसा ही होता है, व्यक्ति जिसके संपर्क में होगा उसके जैसी बातें करेगा। ऐसे व्यक्ति को कुटुंबहीन कहा गया, या आप ये भी कह सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति घर परिवार से दूर रहना पसंद करता है। ऐसे व्यक्ति जिनके चंद्र कुंडली के द्वितीय भाव में राहु हों, ऐसे व्यक्ति भाई को कष्ट देने वाला या फिर उसके भाई को जातक की वजह से कष्ट होगा। ऐसा व्यक्ति को बोला गया बाल्यकाल में दुखी। ऐसा व्यक्ति संग्रही होता है, यानी ऐसा व्यक्ति धन का या वस्तुओं का संग्रह करना पसंद करते हैं जिनके जन्म कुंडली के दूसरे भाव में राहु हो। वहीं अगर बात करें कुंडली के तीसरे भाव यानी पराक्रम भाव की, तीसरे भाव में अगर राहु हो तो क्या प्रभाव मिलता है? तीसरे भाव का राहु व्यक्ति को पराक्रमी बनाता है। पापक ग्रह तीसरे भाव में यानी पराक्रम भाव में बहुत अच्छा रिजल्ट करते हैं। यहाँ पर राहु हो तो व्यक्ति परिश्रम करने से भागेगा नहीं, व्यक्ति मेहनती हो जाएगा और अपनी मेहनत के दम पे अपने भाग्य का उदय करेगा। ऐसा व्यक्ति जिनके पराक्रम भाव में राहु हो, ऐसे व्यक्ति शॉर्टकट अपनाते हैं, लेकिन वो शॉर्टकट इस तरह के नहीं होते कि वो अपने लक्ष्य तक ना पहुँच पाएँ। तीसरे भाव में पापक ग्रह अच्छा रिजल्ट करते हैं। ऐसा व्यक्ति साहसी हो जाता है, पराक्रमी हो जाता है। ऐसा व्यक्ति कहा गया कि जिनके तीसरे भाव में राहु हो, ऐसा व्यक्ति चित्रकला या फोटोग्राफी में विशेष अभिरुचि रखता है। ऐसा व्यक्ति उद्योगी होता है। ऐसे व्यक्ति के मतलब छोटे भाई बहन नहीं होते, अगर होते हैं तो उनसे बहुत अच्छे संबंध नहीं होते। ऐसा व्यक्ति भ्रमणशील कहा गया, यानी ऐसे व्यक्ति जिनके चंद्र कुंडली के तीसरे भाव में राहु हो, ऐसे व्यक्तियों को घूमना फिरना खूब पसंद होता है। अब यही राहु अगर अशुभ प्रभाव में आ जाए तो व्यक्ति कर्मठ नहीं होगा, वो आलसी हो जाएगा। ऐसा व्यक्ति पराक्रम करने से डरेगा, ऐसे व्यक्ति परिश्रम करने से डरेगा।
आप देखिएगा कि राहु अगर तीसरे भाव में या भाग्य भाव में कारक ग्रह न होकर या अशुभ प्रभावों में बैठे हों तो ऐसे व्यक्तियों को आप अक्सर कहता हुआ सुनेंगे कि सब कुछ ठीक होते हुए भी मेरा भाग्य मेरा साथ नहीं दे रहा, मेरे काम जो हैं वो बनते बनते रह जाते हैं, मैं परिश्रम करता हूँ लेकिन मुझे उसका फल नहीं मिलता। तो अगर तीसरे भाव में राहु पीड़ित हो जाएं तो इसी प्रकार के फल देखने को मिलते हैं। अब वहीं अगर बात करें जन्म कुंडली के चौथे भाव की, यानी चतुर्थ भाव की, फोर्थ हाउस की, यहाँ पर राहु कैसा प्रभाव देंगे? चौथा भाव माता का होता है, भूमि, भवन, वाहन का होता है, सुख का होता है, जनता का होता है। अब राहु यहाँ पर अगर अच्छी स्थिति में हो तो इन सब चीज़ों में व्यक्ति को लाभ करा देंगे, व्यक्ति के पास घर, बंगला, गाड़ी सब कुछ होगा। लेकिन अगर अशुभ स्थिति में हो जाए तो माता को कष्ट, घर में कलह का वातावरण हो जाएगा, ऐसे व्यक्ति के घर में कोई ना कोई परेशानी लगी रहेगी, ऐसे व्यक्ति के माता को कोई ना कोई बीमारी लगी रहेगी, माता से संबंध विच्छेद हो जाएंगे। हालांकि चौथे भाव में व्यक्ति को कहा गया माता को कष्ट, चिंतित, ऐसा व्यक्ति चिंतित यानी परेशान रहता है किसी न किसी बात में। ऐसा व्यक्ति परिश्रमी होता है, विदेशी भाषाओं का ज्ञान होता है, जिसे चतुर्थ भाव में राहु हो ऐसा व्यक्ति विदेशी भाषाओं का ज्ञाता होता है या उसे विदेशी भाषाएं सीखने का शौक होता है। ऐसा राहु पिता को आर्थिक रूप से हानिकारक प्रभाव देता है या पिता के लिए शुभ नहीं होता, क्योंकि सीधी सी बात है राहु की सातवीं दृष्टि पिता के घर में भी पड़ेगी और अशुभ प्रभावों में ये ज़्यादा प्रभावी हो जाएंगे। ऐसा व्यक्ति जीवन में एक बार मकान स्थान से हटकर दूसरे की प्राप्ति करता है, यानी ऐसा व्यक्ति जिनके चतुर्थ भाव में राहु शुभ प्रभावों में हो, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन काल में एक से ज़्यादा घर बनाता है, एक से ज़्यादा घरों में वो रहने का सुख जो है उसे मिलता है। वहीं अगर बात करें जन्म कुंडली के पंचम भाव की, फिफ्थ हाउस, जहाँ से विद्या का विचार किया जाता है, पंचम भाव में राहु संतान पक्ष के लिए का अच्छे नहीं होते। यहाँ पर राहु जो है वो अगर अच्छी स्थिति में है तो भी देखा गया कि ऐसे राहु संतान पक्ष के लिए अच्छे नहीं हैं। ऐसे व्यक्ति को देखा गया कि ऐसे व्यक्ति की जो पत्नी होती हैं उनको प्रथम जो उनका गर्भ होता है वो खराब हो जाता है, प्रथम गर्भपात हो जाता है, या प्रथम अगर संतान उत्पन्न भी हुई, पहला जो उनकी संतान हुई उस पहली संतान को भी कष्ट देखने को मिला है। और अगर जिस समय उसके संतान हुई है उस समय अगर राहु की महादशा चल रही हो तो आपने देखा होगा कि बच्चे को बहुत ज़्यादा कष्ट होता है। ऐसे बच्चों को शुरुआती दौर पे यानी जैसे ही उनका जन्म होता है बहुत खतरनाक बीमारियों से उनको सामना करना पड़ता है। पंचम भाव में अगर राहु हो तो व्यक्ति को उदर रोग होने की संभावनाएं होती हैं। हालांकि ऐसे व्यक्ति की बुद्धि जो है वो तीव्र होगी। ऐसा व्यक्ति पूर्ण नीतिज्ञ कहा गया। सट्टा, लॉटरी, व्यवसाय, ये सब चीज़ें जो हैं वो एक बिजनेस की तरह लेता है। सट्टा लॉटरी में वो सफल भी हो जाता है। पंचम भाव में राहु आकस्मिकता के कारक हैं, तो पंचम भाव में राहु आकस्मिक रूप से धन लाभ भी कराते हैं। लेकिन अब निर्भर करता है कि जन्म kundli me rahu जो है वो आपकी, माफ़ करिएगा, चंद्र kundli me rahu जो है वो कारक हैं, किस भाव में है, किस डिग्री में है, किस ग्रह का प्रभाव है इत्यादि।
पंचम भाव में अगर राहु हो तो व्यक्ति तीव्र बुद्धि का हो जाता है। कठिन जो ऐसे सब्जेक्ट होते हैं, ऐसे विषय होते हैं, उनको आसानी से समझ लेता है। छठवें भाव में राहु को अच्छा प्रभाव देने के लिए कहा गया है कि छठवें भाव का राहु जो है व्यक्ति को प्रबल शत्रुहंता बनाता है। छठवें भाव में हालांकि राहु हो और अशुभ प्रभाव में हो तो ऐसा व्यक्ति खुद रोगी होगा, यानी उसे खुद कोई ना कोई रोग लगा रहेगा। शत्रुनाशक कहा गया। ऐसे व्यक्ति को कहा गया मातुल पक्ष को अनिष्ट कर। ऐसे व्यक्ति जिनके छठवें भाव में राहु हो, अशुभ प्रभावों में हो, उनके मामा पक्ष से उनका संबंध अच्छा नहीं होता, या यूं कह सकते हैं कि मामा पक्ष के लिए ऐसा राहु जो है वो लाभकारी नहीं होता, नुकसान देता है। ऐसा व्यक्ति साहसी होता है, प्रभावशाली होता है। जिनके चंद्र कुंडली के छठवें भाव में राहु हो, ऐसा व्यक्ति अनुकूल अवसर पर ही बोलता है, यानी वो तभी बोलेगा जब बोल। ऐसे व्यक्ति को जिनके छठवें भाव में राहु होता है कहा गया कि ऐसे व्यक्ति कमर, दांत या नेत्र के किसी रोग से पीड़ित होते हैं। राहु अगर छठवें भाव में अशुभ प्रभावों में हो जाए तो ये जेल जाने तक की नौबत आ जाती है ऐसे लोगों को, या कह सकते हैं कोर्ट कचहरी के इंसान चक्कर लगाता रहता है। सातवीं दृष्टि सीधे 12वें भाव में पड़ती है। तो छठवें भाव में राहु शत्रुओं के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ मामलों में छठवें भाव का राहु जो है वो अच्छे रिजल्ट नहीं करता। अब बात करें वहीं सप्तम भाव की, यानी सेवेंथ हाउस की, जहाँ से पत्नी का विचार होता है, जहाँ से व्यापार का विचार होता है, साझेदारी में व्यापार का विचार होता है। सप्तम भाव में राहु कैसा फल देते हैं? चंद्र कुंडली के सप्तम भाव में अगर राहु हो तो ऐसे व्यक्ति को कामी कहा गया है। ऐसा व्यक्ति कामी होता है, संकीर्ण विचारधारा का होता है। छोटी सोच वाले लोग जो छोटी छोटी बातों में नाराज़ हो जाएं, छोटी छोटी बातों में खुश हो जाएं, या छोटी छोटी बातों में शंका करने लगें, ऐसा व्यक्ति हालांकि चतुर होता है, यानी परिस्थितियों से निकलना ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छे से पता है। ऐसा व्यक्ति विधर्मियों से लाभ पाने वाला कहा गया। ऐसा व्यक्ति ख्यातिवान होता है, ऐसे व्यक्ति की समाज में पैठ होती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों से बहुत अच्छा व्यवहार करता है, इसलिए लोग उसको बहुत अच्छे स्वभाव के लिए जानते हैं। अगर राहु शुभ प्रभाव में है तो ऐसे व्यक्ति को बिजनेस में भी सडन लाभ होता है, मतलब अचानक से लाभ होता है। अब जन्म कुंडली में जो कर्म का निर्धारण है उसके सूत्र अलग हैं, लेकिन अगर उस जन्म कुंडली में आपके जो है वो राहु कारक हैं, चंद्र कुंडली में वो अच्छा प्रभाव दे रहे हैं, तो आप राहु को अपने बिजनेस में इन्वॉल्व कर सकते हैं। अब चूंकि राहु संतोष का, भय का, जुनून का, भ्रम का, चालाकी का कारक है, तो ऐसे जो व्यवसाय होंगे वो आप ऐसे व्यवसाय चुनेंगे जिन व्यवसाय में आपको इनकी ज़रूरत हो या आपको लगता हो कि इन पॉइंट्स से आपको आपके बिजनेस में बूम मिल सकती है, तो राहु सेवेंथ हाउस में आपका सपोर्ट करेगा, वो भी तब जब वो आपकी जन्म कुंडली में अच्छे भाव में हो तो और चंद्र कुंडली में भी उसका संबंध गुरु से बन रहा हो या वो शुभ प्रभावों में हो। डिग्री वाइज आप उनको अपनी जन्म कुंडली में भी देख सकते हैं कि डिग्री वाइज कैसे हैं राहु।
वहीं बात करें ashtam bhav की, चंद्र कुंडली के ashtam bhav में राहु कैसा फल देते हैं? चंद्र कुंडली के ashtam bhav में राहु ऐसे व्यक्ति को कहा गया, ऐसा व्यक्ति अनैतिक कार्यों में रत रहता है, यानी ऐसे कार्य जो समाज में बहुत अच्छे नहीं जाने जाते वो कार्य भी ये व्यक्ति करता है। ऐसे व्यक्ति को रोगी कहा गया, ऐसे व्यक्ति को मलिन मन का कहा गया, यानी इस व्यक्ति का जो मन है उसमें खराब विचार भी आते हुए देखे गए हैं। ऐसे व्यक्ति को गुप्त रोग से पीड़ित कहा गया। जन्म कुंडली में भी अगर ashtam bhav में राहु हो तो भले ही वो कारक हों, लेकिन अगर वो डिग्री वाइज कमज़ोर हैं, उनके ऊपर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं है, तो मैंने ये अनुभव में पाया कि ashtam bhav का राहु जीवन में दशा, अंतर्दशा या अपने किसी भी प्रकार के प्रभाव में गुप्त रोग होने की प्रबल संभावना देता है। ऐसा व्यक्ति बकवादी होगा, यानी व्यर्थ की बातें करने वाला होगा। राहु अगर शुभ प्रभावों में हो तो ऐसा व्यक्ति ऐसा तर्क करेगा कि अच्छे अच्छों को चुप करा देगा। ashtam bhav का राहु दुर्घटना का भी संकेत देता है। ashtam bhav में जिनके राहु होते हैं उनके साथ दुर्घटनाएं होती रहती हैं, क्योंकि आकस्मिकता के कारक हैं राहु। यहाँ तक कि जानकारों ने यह भी लिखा कि अगर राहु ashtam bhav में बुरे प्रभावों में हो, उनके ऊपर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव ना हो, किसी खराब राशि में हो, तो ऐसे व्यक्ति की मृत्यु जो है वो विष दिया जाए या फिर वो मूर्छित अवस्था में मृत्यु की संभावना होती है। यानी ऐसे व्यक्ति को या तो जहर दे के उसकी मृत्यु होती है किसी अन्य व्यक्ति द्वारा, या फिर वो जब अचेतन हो यानी वो बेहोश हालत में हो, उस समय उसके साथ धोखा होता है और उस धोखे से उसकी मृत्यु होती है। जानकारों ने तो यहाँ तक लिखा। ashtam bhav मृत्यु का भाव है, ashtam bhav रहस्यमयी विद्याओं का भाव है, और ये राहु भी कहीं ना कहीं इन्हीं चीज़ों के कारक हैं। इस वजह से मृत्यु के कारक नहीं है, लेकिन रहस्यमयी हैं राहु। और इस भाव में बैठकर व्यक्ति के साथ अगर व्यक्ति के कुंडली में शुभ प्रभावों में है या शुभ प्रभावों की दृष्टि है तो इन दुष्प्रभावों में कमी आ जाएगी, लेकिन ashtam bhav में अगर राहु हो तो ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के साथ आकस्मिक दुर्घटनाएं होती हैं। अब वहीं बात करें नवम भाव की, जिसे कहते हैं bhagya bhav, नाइन्थ हाउस, जहाँ से भाग्य का विचार किया जाता है। यहाँ पर राहु कैसा प्रभाव देते हैं? तो नवम भाव में अगर राहु हो तो ऐसे व्यक्ति को भी अल्प संततिवान कहा गया। ऐसे व्यक्ति के जो है संतान की संख्या कम होगी। ऐसा व्यक्ति पत्नी भक्त कहा गया, यानी अपनी पत्नी को चाहने वाला, अपनी व्यक्ति का पत्नी का भक्त होगा। विदेश यात्रा या तीर्थ स्थल के जो है दर्शन करने का ऐसे व्यक्ति को शौक होगा। ऐसा व्यक्ति भ्रातहीन बताया गया, ऐसे व्यक्तियों के भाई नहीं होते, और अगर होते हैं तो उसका व्यक्ति से बनती नहीं है, मतलब भाइयों की व्यक्ति से बनती नहीं है। ऐसे व्यक्ति को वात रोगी कहा गया, ऐसे व्यक्ति को वात रोग परेशान करते हैं। ऐसा व्यक्ति व्यर्थ श्रम करने वाला कहा गया, यानी मेहनत तो करता है ऐसा व्यक्ति, लेकिन उस मेहनत का कभी कभी उसको पूरी तरह फल नहीं मिलता।
भाग्य भाव में अगर राहु कारक होकर भी बैठे हों तो भी भाग्योदय में राहु कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करते हैं। राहु भाग्योदय को अच्छे तरीके से नहीं होने देते, भले ही राहु अपनी उच्च राशि में कुंडली में कारक होकर बैठे हों। हाँ, अगर राहु के ऊपर गुरुदेव की दृष्टि हो तो इस भाव में भी अगर गुरुदेव की दृष्टि हो तो फलादेश में बहुत अंतर आ जाएगा। लेकिन नवम भाव में राहु, मैंने खुद ये देखा कि नवम भाव का राहु कहीं ना कहीं भाग्योदय में समस्या उत्पन्न करता है, या फिर राहु के उपाय कर लिए जाएं, अधिपति देवता की पूजा कर ली जाए तो उससे बहुत अंतर आ जाता है। लेकिन फिर भी भाग्य भाव में बैठ के भी आकस्मिकता देते हैं ऐसे राहु। आकस्मिक रूप से धन लाभ होगा, आकस्मिक रूप से प्रॉपर्टी खरीदेंगे, आकस्मिक रूप से आपके साथ लाभ होंगे अलग अलग क्षेत्रों में, आकस्मिक रूप से आपको सफलता मिल जाएगी, ये चीज़ें होती हैं। वहीं बात करें दशम भाव की, दशम भाव में राहु को कारक माना जाता है। दशम भाव का राहु व्यक्ति को विशेष सफलता देता है, रातों रात जमीन से उठा के आसमान में रख देता है। ऐसा व्यक्ति जनता के बीच में अपनी अच्छी पैठ रखता है। राजनीति में जाने वाले लोगों के लिए दशम भाव का राहु वरदान है। ऐसे व्यक्ति जो राजनीति में जाने की कामना रखते हैं, अपनी जन्म कुंडली को खोलिए और चंद्र कुंडली को भी देखिए, लेकिन आप मुख्यतः अपनी जन्म कुंडली को देखिए। क्या जन्म kundli me rahu का संबंध दशम भाव से बन रहा है? क्या आपकी जन्म kundli me rahu दशम भाव में है या दशम भाव के स्वामी के साथ किसी अच्छे भाव में युति में है इत्यादि। तो दशम भाव में अगर राहु हो तो ऐसे व्यक्ति को कहा गया राज्याधिकार प्राप्त, यानी उसे राज अधिकार प्राप्त होता है, सरकार के द्वारा मान्यता मिलती है, सरकार में पैठ रखता है ऐसा व्यक्ति। कठोर प्रशासक, ऐसा व्यक्ति कठोर प्रशासक कहा गया, विद्वान कहा गया, साहित्यिक कहा गया। ऐसा व्यक्ति बेहद प्रभावशाली होता है और प्रतिभाशाली होता है। ऐसे व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई बहुत अच्छा टैलेंट होता है। ऐसे व्यक्ति जिनके चंद्र कुंडली के दशम भाव में राहु हो, ऐसे व्यक्ति को कहा गया कि जीवन के उत्तरार्ध में आशातीत सफलताएं प्राप्त करने वाला। जीवन के उत्तरार्ध मतलब टीन एज के बाद, किशोर अवस्था के बाद जब जो अवस्था आती है उस अवस्था में ऐसे लोग तेजी से ऊपर बढ़ते हैं, यानी तेजी से ऐसे लोगों की उन्नति होती है। ऐसे व्यक्ति को वाचाल भी कहा गया। दशम भाव में राहु व्यक्ति को वाचाल बनाता है और ऐसा व्यक्ति अपनी संतान से दुखी रहता है, ऐसा जानकारों ने कहा। अब वहीं अगर बात करें एकादश भाव की, यानी 11वें भाव की, जहाँ से आय का विचार होता है, आमदनी का विचार होता है। आय भाव में राहु क्या फल देते हैं? आय भाव में राहु हो तो ऐसा व्यक्ति धनी कहा गया। ऐसा व्यक्ति के पास प्रचुर मात्रा में धन होगा, वो प्रचुर मात्रा में धन कमा लेगा। ऐसा व्यक्ति लॉटरी, सट्टा, जुआ खेलने का शौकीन होता है और अगर वो इन फील्ड में उतरे तो इसमें लाभ भी कमा लेता है, शेयर मार्केट से लाभ कमा लेता है। ऐसा व्यक्ति जिनके 11th house में यानी एकादश भाव में राहु हो और राहु अच्छी स्थिति में हो, ऐसे व्यक्ति को कहा गया ऐसा व्यक्ति समृद्धशाली होता है। ऐसा व्यक्ति कर्ण रोग पीड़ित होता है। ऐसे व्यक्ति के कान में कुछ समस्याएं होती हैं। राहु अगर बिगड़े हुए बैठे हुए यहाँ पे तो कान से संबंधित समस्याएं लोगों को हो सकती हैं। ऐसे व्यक्ति अनायास एवं अनैतिक माध्यमों से धन लाभ कमाते हैं। अनायास तो मैंने आपको बताया कि जैसे शेयर मार्केट वगैरह से ऐसे व्यक्ति को लाभ होता है और अनैतिक कार्यों से पैसा कमाते हैं। राहु पापक ग्रह एकादश भाव में बैठेंगे, ऐसा व्यक्ति हर तरह की कमाई करने वाला होगा, मेहनत की कमाई भी लेगा, विदाउट मेहनत वाली कमाई भी लेगा। ऐसा व्यक्ति ऐसा हो जाता है।
ऐसे व्यक्ति को कहा गया कि यांत्रिक वाहनों से भी लाभ होता है। अगर ऐसा व्यक्ति जिनके 11th house में राहु हो और यांत्रिक कार्य करके अगर व्यक्ति पैसा कमाना चाहे या अपना नाम कमाना चाहे तो उसके लिए भी ये राहु यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट करते हैं। अब बात करें 12वें भाव की, यानी 12th house. 12वें भाव में अगर राहु हो तो 12वां भाव राहु के लिए अच्छा नहीं माना गया। भले ही राहु जन्म कुंडली में कारक भी हो, लेकिन 12वें भाव का राहु बहुत अच्छे रिजल्ट करते हुए नहीं देखा गया। अगर 12वें भाव में राहु हैं और ऐसा है कि राहु अच्छी स्थिति में नहीं है, तब तो आपको डेफिनेटली इसके उपाय करने चाहिए और इसके लिए आपको प्रयास करना चाहिए, क्योंकि ये राहु व्यक्ति को अचानक मुसीबत में फंसा देता है। मैंने कुछ कुंडलियाँ ऐसी देखी हैं जिनमें 12वें भाव में 12वें घर में बिगड़े हुए राहु बैठे थे और व्यक्ति को जेल तक जाना पड़ा। ऐसी स्थिति में जेल जाना पड़ा जिस कार्य को कभी उसने सोचा नहीं था कि मैं इस कार्य में कभी फंस सकता हूँ, उस कार्य में उसको जेल तक जाना पड़ा। ऐसी मैंने कुंडलियाँ साक्षात अपने सामने देखी हैं, ऐसे व्यक्ति से मैं मिला हूँ जिनके 12वें भाव में राहु हूँ। 12वें भाव में राहु होने से व्यक्ति को कहा गया कि व्यक्ति विवेकहीन होता है, व्यक्ति पाप कर्मरत होता है, व्यक्ति पाप कार्य करता है। ऐसा व्यक्ति अपव्ययी होता है, पैसे को फिजूल खर्च करने वाला, चिंतित होगा, उसे चिंताएं घेर लेंगी। ऐसा व्यक्ति नेत्र दृष्टि रोगी होता है, ऐसे व्यक्ति को चश्मा लग जाता है, आंखों से संबंधित परेशानियां होने लगती हैं। ऐसा व्यक्ति हालांकि यौगिक क्रियाओं में विशेष रुचि रखता है। ऐसे व्यक्ति को कहा गया कि ऐसा व्यक्ति सेवक होता है। अब 12वें भाव में अगर राहु शुभ प्रभावों में हो, देवगुरु की दृष्टि पड़ जाए और आपकी जन्म कुंडली में कारक हो, चंद्र कुंडली में किसी अच्छे राशि के स्वामी बन के यहाँ बैठ रहा हूँ, माफ़ करिएगा, राशि का स्वामी का मतलब यह है कि जैसे मिथुन और वृषभ राशि को राहु अपना मानते हैं, इनमें से किसी एक राशि में राहु यहाँ पर बैठे हो, गुरु की दृष्टि हो, अंश बल से बली हो, किसी अच्छे नक्षत्र में हो, तो इन दुष्प्रभावों में कमी आ जाएगी। ये तो मैं नहीं कहूँगा कि दुष्प्रभाव देने की बजाय शुभ प्रभाव अपना देने लगेंगे, लेकिन इनके दुष्प्रभावों में कमी आ जाती है। 12वें भाव में राहु को मैंने बहुत कम बहुत अच्छा रिजल्ट देखे। 12वें भाव में राहु के अगर आपको अच्छे परिणाम चाहिए तो आपको अपनी जन्म कुंडली में गुरु के उपाय करने चाहिए, यानी आपको गुरु का सपोर्ट चाहिए होगा और आपको प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। मैंने ये पर्सनली देखा है कि अगर राहु आपकी जन्म कुंडली में या चंद्र कुंडली में किसी भी तरह से आपको परेशान कर रहे हो तो आपको हनुमान चालीसा का पाठ आपके लिए रामबाण है, यानी आपके लिए बिल्कुल वरदान है। हनुमान चालीसा के पाठ से राहु कितने भी खराब हों अपना बुरा प्रभाव समाप्त कर देते हैं और आपका सपोर्ट करने लगते हैं। भले आपकी जन्म कुंडली में वो कारक ना हो, किसी बुरे भाव में बैठे हों, खराब फल दे रहे हों, भाग्योदय में कमी कर रहे हों, तो अगर राहु आपको किसी तरह परेशान कर रहे हैं ना, तो आप किसी भी तरह का उपाय करने की बजाय हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू कर दीजिए और आपको रिजल्ट तुरंत देखने के लिए मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपको मैंने कहा इसलिए आप ऐसा करें, आपको रिजल्ट खुद देखने के लिए मिलेगा। तो ये था राहु का चंद्र कुंडली के 12वें भाव में फल।
जिसमें आज हम लोगों ने राहु के बारे में, कल हम लोगों की चर्चा जो होनी चाहिए थी वो केतु ग्रह के लिए होनी चाहिए थी, लेकिन हम केतु ग्रह के लिए अभी चर्चा नहीं करेंगे। इस सीरीज़ का ये आखिरी वीडियो था। ये श्रृंखला जो थी चंद्र कुंडली के सभी भावों में राहु का फल, हमने सूर्य से लेकर राहु, आज राहु ग्रह के बारे में जाना। केतु के लिए हम इसलिए चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि जहां राहु होंगे उसके ठीक सातवें घर केतु होंगे, तो केतु का फल हालांकि राहु के सामने होने की वजह से उनका प्रभाव भी लगभग लगभग एक जैसा होता है। हालांकि केतु सर्वाधिक शुभ ग्रह हैं, लेकिन चूंकि राहु के हमेशा सामने रहते हैं इस वजह से उनका प्रभाव भी पापक हो जाता है, यानी पापक प्रभाव देने लगते हैं वो अपना। तो केतु की चर्चा हम नहीं करेंगे, हम इसके बाद से कोई दूसरी सीरीज शुरू करेंगे। और वीडियो ख़त्म हो और मैं आपसे विदा लूँ उससे पहले मुझे आपसे एक बात ये कहनी है कि आप लोग कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट करके पूछते हैं, जिसमें आप लोग अपने पर्सनल जन्म कुंडली से संबंधित जो है प्रश्न पूछते हैं, किसी भाव से संबंधित, किसी ग्रह से संबंधित प्रश्न पूछते हैं, और मैं पूरी कोशिश करता हूं कि मैं उनका जवाब जो है वो आपको कमेंट सेक्शन में ही दे दूं। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि सभी लोगों के कमेंट के जवाब देना मेरे लिए संभव नहीं हो पाता। तो आप अपना जो प्रश्न है आपका निसंदेह आप निसंकोच कमेंट सेक्शन में पूछिए, और हम लोग बहुत जल्द ही ऐसा करने जा रहे हैं कि हफ्ते के अंत में यानी रविवार के दिन हम इन सभी प्रश्नों को लेकर और इनका जवाब लेकर एक वीडियो बनाएंगे, जिसमें हम लोग आपके द्वारा पूछे गए सभी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर ढूंढने की कोशिश करेंगे, जितना मुझे आता है, जितना मैंने सीखा है उसके अनुसार। तो आप लोगों का जो भी प्रश्न हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लिया करिए। अगर आपको उसका जवाब तुरंत ना मिले तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपका क्वेश्चन भी मैं ले लूँगा और रविवार के दिन हम लोग इसमें एक वीडियो बनाएंगे, उस कार्यक्रम को देखना आप मत भूलिएगा। तो ये था चंद्र कुंडली के सभी भावों में राहु का फल। अगर आपको राहु के फल को जानना है तो आप राहु की डिग्री को भी देखिए, राहु से गुरु के संबंध को देखिए, शुक्र के संबंध को देखिए, चंद्र के संबंध को देखिए और राहु के नक्षत्र को भी देखिए। नक्षत्र से भी राहु का फलादेश बदल जाता है। इसके अलावा अपनी चंद्र कुंडली के अलावा जन्म कुंडली में भी देखिए कि राहु क्या जन्म कुंडली में कारक हैं, किस भाव में बैठे हैं, किस ग्रह की दृष्टि है इत्यादि। तभी आप राहु के प्रभाव को समझ पाएंगे और अपनी कुंडली में या अपने जान पहचान वाले किसी की भी कुंडली में आप इसे अप्लाई कर पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने पहचान के परिचित लोगों में वीडियो को शेयर करिएगा और जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।